Good morning everyone. इस वीडियो में हम लोग two stage transformer couple C amplifier देखेंगे। So transformer couple C amplifier में हम लोग ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं इंस्टेड ऑफ कपलिंग कैपेसिटर। ठीक है, प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने क्या देखा था, आरसी कपल सी एम्पलीफायर। उस पर हम लोग क्या देखे थे कि दो स्टेज को कपल करने के लिए हम लोग एक कैपेसिटर यूज़ कर रहे हैं जिसको हम लोग कपलिंग कैपेसिटर बोलते हैं। तो इस जगह पे हम लोग कपलिंग कैपेसिटर के जगह में यहाँ पे ट्रांसफार्मर कपल यूज़ करेंगे। ठीक है, बस दोनों में इतना डिफरेंस होगा। So in transformer coupling method primary winding of transformer act as a collector load. इस पे जो प्राइमरी वाइंडिंग होगा ट्रांसफार्मर का वो कलेक्टर लोड की तरफ वर्क करेगा। जो भी मेरे एसी सिग्नल्स डेवलप्ड होंगे प्राइमरी वाइंडिंग में उसकी वजह से इंड्यूस होगा सेकेंडरी वाइंडिंग में एसी वोल्टेज। ठीक है, जो मेरा कनेक्ट होगा सेकेंडरी के मीन्स सेकेंड स्टेज के इनपुट से। ठीक है, मीन्स क्या हो रहा है, एक ट्रांसफार्मर है, ठीक है, एक ट्रांसफार्मर हम लोग यहाँ पे लेंगे। ठीक है, तो अगर हम इस पे ये कलेक्टर साइड में कनेक्टेड है तो जो भी हम इनपुट देंगे, एसी इनपुट देंगे, वो एम्पलीफाई करके कलेक्टर में देगा, यहीं से आउटपुट आता है। तो यहाँ पे जो भी मेरा प्रोड्यूस होगा, यहाँ पे जो भी मेरा वोल्टेज डेवलप होगा, उसी के वजह से सेकेंडरी में भी क्या होगा, वोल्टेज इंड्यूस होगा। फिर यहाँ का जो वोल्टेज प्रोड्यूस होगा वो मेरा सेकेंड स्टेज पे चला जाएगा। ठीक है, ये फर्स्ट स्टेज है, सेकेंड स्टेज, मीन्स कहीं ना कहीं ये कपलिंग का काम कर रहा है। ठीक है, बस इतना ही इसका वर्किंग है। सो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि कोई भी कैपेसिटर, कोई भी कपलिंग कैपेसिटर का ज़रूरत नहीं होगा मेरा ट्रांसफार्मर कपलिंग में। ठीक है, so the amplifier using transformer coupling method are called transformer couple TC amplifier. ठीक है, इसके सर्किट डिटेल्स भी बिल्कुल यही सेम चीज़ लिखा हुआ है कि सर्किट में इस पर दो stage transformer couple transistor amplifier use करेंगे। ठीक है, दो single stage transformer couple C amplifier होगा। इस पर प्राइमरी वाइंडिंग जो है कलेक्टर लोड की तरह वर्क करेगा। ठीक है, function of transformer T one क्या करेगा, कपल करेगा output of AC signal from first stage से सेकेंड स्टेज को करेगा। वाइल जो ट्रांसफार्मर टू है वो क्या करेगा, सेकेंड स्टेज का जो आउटपुट है उसको नेक्स्ट स्टेज पे लेके जाएगा, बट यहाँ पे दो ही स्टेज है तो वो आरएल से कनेक्टेड होगा। ठीक है, इनपुट कैपेसिटर सी वन जो है वो मेरा इनपुट को बेस से कनेक्ट करेगा। ठीक है, कोई भी यहाँ पे कपलिंग कैपेसिटर दो सक्सेसिव स्टेज पे ज़रूरत नहीं होगा, मीन्स जो हम लोग कपलिंग कैपेसिटर दो स्टेज को कनेक्ट करते हैं वो यहाँ पे नहीं होगा। ठीक है, एक मेरा सी होगा जो कि बाईपास कैपेसिटर होता है, दोनों ट्रांजिस्टर के लिए लगा होगा। ठीक है, जो कि ग्राउंड से कनेक्टेड होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए फाइनली मेरा सर्किट डायग्राम है। ठीक है, ये मेरा सर्किट डायग्राम हो गया। तो हम लोग यहाँ दो ट्रांजिस्टर लिए हैं, ठीक है, Q one and Q two.
ठीक है। यहाँ पे अगर हम लोग ये देखें, ये, ये मेरा वोल्टेज डिवाइडर है, ठीक है, बाइसिंग वोल्टेज डिवाइडर बाइसिंग, ठीक है। बेसिकली ये क्या है मेरा आरसी कपल सी Amplifier था, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लोग एक रेजिस्टेंस लगा दें या कैपेसिटर लगा दें, कपलिंग कैपेसिटर जो इस पर कनेक्ट होगा, तो ये क्या बन जाएगा, आरसी कपल। तो इस दोनों को रिप्लेस करके, मीन्स एक रेजिस्टेंस और एक कैपेसिटर, इसको रिप्लेस करने के हम लोग इसकी जगह क्या लगाएँ, ट्रांसफार्मर लगाएँ, जिसको हम लोग कपलिंग ट्रांसफार्मर बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली जो R one, R two, R E, C, ठीक है, ये सब जो है मेरा क्या है, बाइसिंग, बाइसिंग एलिमेंट है जो कि मेरा स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। यहाँ जो कैपेसिटर सी वन है वो मेरा क्या करेगा, इस दोनों को कपल करेगा, मीन्स ट्रांजिस्टर वन के बेस को कपल करेगा इनपुट से, ठीक है। So note that in this circuit there is no coupling capacitor, ठीक है। तो DC isolation between two stage is provided by the transformer itself, means इन दोनों के बीच में जो डीसी आइसोलेशन होगा वो मेरा ट्रांसफार्मर ही प्रोवाइड करेगा, ठीक है। यहाँ पे कोई भी ट्रांसफार्मर है तो कोई भी डीसी पाथ नहीं होगा प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में, ठीक है। तो ये मेरा क्या हो गया, सर्किट का डिस्क्रिप्शन हो गया, ठीक है, सर्किट का डिस्क्रिप्शन हो गया यहाँ पे। अब देखिए इसमें सिंपल सी बात है, मान लीजिए हम लोग यहाँ टू स्टेज ट्रांसफार्मर कपल्ड पढ़ रहे हैं, मान लीजिए हम थ्री स्टेज पढ़ना चाहेंगे, then फिर से ये तब वहाँ पे कितना ट्रांसफार्मर का ज़रूरत होगा, थ्री कपल्ड ट्रांसफार्मर। जितने स्टेज होंगे उतने कपल्ड ट्रांसफार्मर होंगे, ठीक है। या टू स्टेज है तो एक स्टेज इसका जो आउटपुट है वो इसके इनपुट पे गया और ट्रांसफार्मर का सेकंड का जो आउटपुट है वो मेरा आर एल लोड के साथ कनेक्टेड है, then finally हमको यहाँ पे आउटपुट मिलेगा, ठीक है। सो फिर देखिए हम लोग इसका ऑपरेटिंग प्रिंसिपल देखते हैं, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रिंसिपल भी सिंपल है, क्या करना होगा, हम लोग यहाँ से इनपुट देंगे, ठीक है। मान लीजिए यहाँ से इनपुट मेरा, हम यहाँ से अप्लाई किए इनपुट, ये ट्रांजिस्टर क्या होता है, एम्पलीफाई करेगा सिग्नल्स, ठीक है। तो एम्पलीफाई करेगा तो सिग्नल्स मेरा प्राइमरी वाइंडिंग पे जाएगा, डेवलप होगा सिग्नल, एम्पलीफाई सिग्नल। फिर ये primary winding secondary winding, primary winding के चलते सेकेंडरी वाइंडिंग में एक वोल्टेज इंड्यूस होगा, उसको ये क्या करेगा, सेकंड वाले पे देगा, सेकंड वाले क्या करेगा, सेकंड वाला ट्रांजिस्टर फिर से उस सिग्नल्स को एम्पलीफाई करेगा, प्राइमरी में देगा, तो प्राइमरी में जो वोल्टेज डेवलप होगा उसकी वजह से सेकेंडरी में, अ, वोल्टेज इंड्यूस होगा, उसकी वजह से यहाँ जो वोल्टेज होगा वो आर एल के थ्रू भी वोल्टेज होगा, तो वो मेरा फाइनली आउटपुट वोल्टेज होगा। तो ये इसका बेसिक प्रिंसिपल है, ठीक है। स्टडी कर लेते हैं एक बार, रीड कर लेते हैं क्या लिखा है। When an input AC signal is applied to the base of the first transistor Q1, it appear in the amplified from the across primary winding P of the coupling transformer T. ठीक है, सिंपल सा बात है, जब हम लोग एसी इनपुट देंगे तो प्राइमरी वाइंडिंग पे एक वोल्टेज इंड्यूस होगा, ठीक है, जो कि एम्पलीफाइड वोल्टेज होगा, एम्पलीफाइड सिग्नल होगा। ठीक है, तो जो वोल्टेज डेवलप होगा अक्रॉस प्राइमरी वाइंडिंग वो क्या होगा, ट्रांसफ़र हो जाएगा to the input to the next stage by the secondary winding of the coupling transfer. Simple सा बात है, जो प्राइमरी वाइंडिंग में वोल्टेज मेरा डेवलप होगा उसी के वजह से सेकेंडरी पे मेरा वोल्टेज इंड्यूस होगा। ठीक है, तो जो सेकेंड स्टेज होगा does the amplification in exactly similar manner, means same manner में सेकेंड स्टेज भी मेरा वोल्टेज इंड्यूस करेगा। ठीक है, इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स देख लेते हैं। ठीक है, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, तो जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है, देखिए ये मेरा फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है Transformer कपल्ड Amplifier का। ठीक है, तो जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स यहाँ पे देखेंगे, देखिए ये इतने दूर के लिए मिड फ्रीक्वेंसी रेंज जो होता है वहाँ पे ये कांस्टेंट है, और बाकी अदर के लिए क्या हो रहा है, ये फॉल डाउन हो रहा है। बट एक सर्टेन टाइम पे क्या हो रहा है कि अचानक से ये पिक पे चला जा रहा है, तो उसको हम लोग रेजोनेंट राइज बोलते हैं। ठीक है, एक सर्टेन हाई फ्रीक्वेंसी पे एक मतलब एक सर्टेन पीरियड के लिए ये क्या होगा, हाई होगा, then फिर से ये फॉल डाउन होगा हाई फ्रीक्वेंसी पे। ठीक है, तो it is clear that the voltage gain roll off at the low and the high frequency, means voltage gain जो है वो डिक्रीज होगा मेरा लो और हाई फ्रीक्वेंसी पे। ठीक है, where it's remain constant in the mid frequency range. Another noticeable features is one that frequency F naught, जो एफ नॉट फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, इस फ्रीक्वेंसी का बात जो कर रहे हैं, वोल्टेज गेन इंक्रीजेस। यहाँ पे क्या होगा, इतने दूर के लिए वोल्टेज मेरा इंक्रीज करेगा, then फिर अगेन वो क्या होगा, डिक्रीज करना स्टार्ट करेगा कंटिन्यूसली। तो जो पिक गेन रिजल्ट होता है वो ड्यू टू रिजोनेंट इफेक्ट होता है। ठीक है, इंडक्टर का जो रिजोनेंट इफेक्ट होता है ना उसकी वजह से होता है, जिसके चलते वो सडनली इंक्रीज करता है, then उसके बाद वो कंटिन्यूसली डिक्रीज करता है। तो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स हो गया। अब इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स पर अगर हम लोग देखें तो ये क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं इतने दूर का फ्रीक्वेंसी को ये डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है ना, मीन्स ये एप्लीकेबल नहीं होता है लो फ्रीक्वेंसी। अगर दस किलो दस हर्ट्ज से नीचे के फ्रीक्वेंसी के सिग्नल्स को अगर हमको एम्पलीफाई करना है then ये डिटेक्ट ही नहीं कर पाएगा, तो ये इसका बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज होता है। ठीक है, तो इसका फर्स्ट हम लोग एडवांटेजेस देखेंगे, क्या क्या एडवांटेज होता है। So the advantage of transformer coupled amplifier are as under. First one देखेंगे कि there is loss of signals in collector और base resistor because DC resistance of primary winding is very low. ठीक है, यहाँ पे बहुत ही लो लॉसेज होते हैं क्योंकि जो डीसी रेजिस्टेंस होता है प्राइमरी वाइंडिंग का वो बहुत ही कम होता है। ठीक है, एक्सीलेंट इम्पीडेंस मैचिंग प्रोवाइड करता है दो स्टेज में, मीन्स दो स्टेज का जो इम्पिडेंस मैचिंग होता है वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम होता है, तो कनेक्शन बहुत ही अच्छा होता है दोनों के बीच में, मैचिंग बहुत अच्छा होता है, ठीक है। और ये हायर वोल्टेज गेन प्रोवाइड करता है, ठीक है। आरसी कपल्ड Amplifier से ये हायर वोल्टेज गेन प्रोवाइड करता है। डीसी बाइसिंग जो होता है इंडिविजुअल स्टेज का वो अनचेंज्ड होता है आफ्टर कास्केडिंग Amplifier means अब क्या हो गया कि अगर हम लोग बहुत सारे स्टेजेस में Transformer कपलिंग Amplifier को कनेक्ट करेंगे, ठीक है, कास्केड करेंगे, तो डीसी बाइसिंग जो होता है इंडिविजुअल स्टेज का वो हमेशा अनचेंज्ड रहता है, ठीक है। डिसएडवांटेजेस देखते क्या है। सो डिसएडवांटेजेस में क्या है कि कपलिंग ट्रांसफार्मर जो होता है एक्सपेंसिव होता है, बल्कि होता है जब हम लोग इसको ऑडियो फ्रीक्वेंसी पे यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर ये फ्रीक्वेंसी डिस्टॉर्शन इंट्रोड्यूस करता है जब हम इसको रेडियो फ्रीक्वेंसी में यूज़ करते हैं। Audio frequency means A F frequency, ऐसा फ्रीक्वेंसी जो कि हम लोग सुन सकते हैं, यानी कि twenty two twenty kilo hertz तक की फ्रीक्वेंसी पे ये क्या करता है, मतलब बहुत ही हेवी होता है, बहुत ही महँगा होता है, एक्सपेंसिव होता है, ठीक है। But radio frequency means higher frequency का बात अगर करें तो इस पे ये फ्रीक्वेंसी डिस्टॉर्शन इंट्रोड्यूस करता है, तो ये इसका डिमेरिट्स हो गया। फिर इसका पुअर फ्रीक्वेंसी एफिशिएंसी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर उसका आप रिस्पॉन्स देखोगे तो परफेक्ट फ्लैट नहीं है, मतलब हल्का फुल्का चेंजेस होता है, ठीक है। There is possibility of transformer core saturation, ठीक है। यहाँ ट्रांसफार्मर हम लोग यूज़ किए तो कोर सैचुरेशन का पॉसिबिलिटीज़ होता है। It produces hum in the input, ये हम इन द इनपुट पर प्रोड्यूस करता है। The transformer introduce losses, अब देखिए लॉसेज इंट्रोड्यूस कर रहा है। ट्रांसफार्मर में तीन तरह का लॉसेज होता है, ठीक है, copper loss, eddy current loss, hysteresis loss. जब भी हाई फ्रीक्वेंसी होगा तो ये तीन लॉसेज होते हैं, ठीक है। लो एफिशिएंसी होता है due to losses in the transformer. Transformer इतने लॉसेज हो रहे हैं जिसके चलते एफिशिएंसी लो हो जाएगा। Can not amplify very low frequency, देखिए ये बहुत ही लो फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई नहीं कर सकता बिलो टेन हर्ट्ज। अगर दस हर्ट्ज से नीचे का बात करें तो ये उसको एम्पलीफाई नहीं कर सकता है, ठीक है। So because of this disadvantage the transformer coupling method is not used for amplification low और audio frequency signals and wide range frequency. इसी के वजह से हम लोग ज़्यादा इसको प्रीफर नहीं करते। सबसे बहुत बड़ा ये कारण होता है कि ये बहुत ही एक्सपेंसिव होता है, क्योंकि आप एक, आपको एक ट्रांसफार्मर लगाना है। अब जैसे आप सर्किट पे एक ट्रांसफार्मर लगाओगे तो वो बहुत ही बल्कि हो जाएगा, बहुत ही भारी हो जाएगा, इसलिए हम लोग क्या करते हैं उसको प्रेफर नहीं करते हैं। ऑडियो फ्रिक्वेंसी रेंज के लिए तो बिल्कुल भी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देता है, ठीक है। अब इसका एप्लीकेशन देखते हैं कहाँ कहाँ ये यूज़ होता है। सो देखिए जो इसका एप्लीकेशन है मोस्टली ये impedance matching between two individual state जो होता है वहाँ यूज़ होता है। फिर वाइडली यूज़ होता है voltage amplifier in the final stage of the multi stage amplifier, ठीक है। इसको हम लोग यूज़ करते हैं वोल्टेज Amplifier में, जहाँ पे फाइनल स्टेज जो होता है ना मल्टी स्टेज का Amplifier, वहाँ पे इसको यूज़ करते हैं। फिर वाइडली यूज़ होता है amplification of radio frequency signal, radio frequency signals पे यूज़ होता है, जैसे पावर Amplifier बोल सकते हैं, radio amplifier, radio frequency amplifier, TV etcetera, यहाँ पे ये यूज़ होता है। फिर it is use to transfer power to the low impedance load such as loud speaker, ठीक है। ट्रांसफ़र पावर करता है लो इम्पीडेंस लोड में, जैसे कि हम लोग लाउड स्पीकर बोल सकते हैं। फिर ये यूज़ करता है पावर Amplifier में भी, ठीक है। तो ये इसका एप्लीकेशन हो गया, ठीक है। सो ये ओवरऑल था मेरा Transformer coupling CE Amplifier के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे डायरेक्ट कपलिंग Amplifier, उस पर हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली कपल कर देंगे फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज के इनपुट पे, ठीक है। सो I hope आप लोग को इतना क्लियर हुआ होगा कपलिंग के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फर्दर स्टडी करेंगे, ठीक है। Thank you.